दोस्तों फिलहाल तो बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान की फिल्म डंकी ने सिनेमाघरों में रिलीज होते ही तहलका मचा दिया है और फिल्म आज अपने फर्स्ट डे पर बॉक्स ऑफिस पर तूफानी कमाई कर रही है। आपको बताता चलूं मैं कि फिल्म डंकी को हर तरफ से पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है, हर कोई फिल्म की तारीफें कर रहा है। राजकुमार ईरानी का डायरेक्शन भी बढ़िया है, फिल्म में इमोशंस है, कॉमेडी है, ड्रामा है, यानी कि एक भरपूर इंटरटेनर फिल्म है। तो आप इस फिल्म को देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया और धांसू फिल्म है और यही वजह है कि आज अपने फर्स्ट डे पर भी ये फिल्म एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग करती हुई हमें नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं, जैसा कि आप सभी को पता होगा 1 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल, जिसने सिनेमाघरों में सिर्फ इतिहास रचा नहीं बल्कि इतिहास बनाया है। और वाकई एनिमल फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अभी तक जो परफॉर्मेंस दिखाई थी वो वाकई काबिल तारीफ है, क्योंकि अब एनिमल के रिलीज, डंकी के रिलीज होने के बाद एनिमल की कमाई पर बहुत बड़ा फर्क पड़ा है। अपने 20 दिनों तक फिल्म एनिमल बहुत ही बढ़िया कलेक्शन कर रही थी, यानी कि 5 से 6 करोड़, 5 से 6 करोड़ डेली कमा रही थी। लेकिन यहां पे आज 21वें दिन जैसे ही फिल्म डंकी रिलीज हुई तो फिल्म की कमाई पर बहुत बड़ा फर्क पड़ा है। तो यहां पे इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा एनिमल फिल्म अपने 20 दिनों में टोटल इंडिया के अंदर कितनी कमाई कर चुकी है, फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने 21वें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है। और साथ ही साथ बात करेंगे डंकी आज अपने फर्स्ट डे पर इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करेगी, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन रहेगा। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप रणबीर कपूर और शाहरुख खान को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे एनिमल की, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसको डायरेक्ट किया था संदीप रेड्डी वांगा ने। फिल्म को प्रोड्यूस किया था भूषण कुमार और कृष्ण कुमार ने और फिल्म में हमें रश्मिका मंदाना, तृप्ति दिमरी, बॉबी देओल, रणबीर कपूर और अनिल कपूर अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म का बजट लगभग 150 करोड़ रुपए का था, लेकिन एनिमल फिल्म ने अपने पहले ही दिन से बॉक्स ऑफिस पर जो परफॉर्मेंस दिखाई थी उसे देखकर हर कोई हैरान था, क्योंकि ये तो हम सभी जानते थे कि एनिमल फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कमाई करेगी, लेकिन इतने बड़े बड़े नंबर ये फिल्म दर्ज करेगी ये कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। जहां दोस्तों साल 2023 में अगर फिलहाल किसी फिल्म का नाम आता है तो वो एनिमल का आता है। अपने पहले दिन तिरसठ करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई पूरे इंडिया से नेट की थी इस फिल्म ने और वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था वो लगभग 116 करोड़ रुपए का था। तीन दिनों के वीकेंड पर यह फिल्म 201 करोड़ तिरपन लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर चुकी थी। वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 356 करोड़ रुपए था। उसके बाद फिल्म ने अपने पहले 10 दिनों में 431 करोड़ 27 लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली थी। तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 717 करोड़ 75 लाख रुपए हो गया था।
उसके बाद बात करूंगा मैं फिल्म के पूरे 19 दिनों के ऑफिशियल Box Office Collection की, क्योंकि देखिए अब यहां पे आपको नजर देने की जरूरत है। 19वें दिन जो फिल्म का कलेक्शन था वो 5 करोड़ 50 लाख रुपए था और फिल्म की 19 दिनों की टोटल कमाई 523 करोड़ 70 लाख रुपए इंडिया से नेट हो चुकी थी। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन 625 करोड़ रुपए हो गया था। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए थे 227 करोड़ रुपए और कुल मिला के पूरे वर्ल्ड में आठ सौ बावन करोड़ रुपए ये फिल्म कर चुकी थी। उसके बाद 20वां दिन भी फिल्म का शानदार रहा था। कल 20 दिसंबर का 5 करोड़ 10 लाख रुपए कमाए थे, लेकिन आज 21वां दिन है, डंकी रिलीज हो चुकी है और फिल्म की कमाई आ चुकी है 1 करोड़ 10 लाख रुपए पे। जी हां दोस्तों, ये बिल्कुल हकीकत मैं आपको बता रहा हूं। तो ये शाहरुख खान का स्टारडम ही है, यानी कि जहां एनिमल अपने 20वें दिन 5 करोड़ 10 लाख रुपए करने में कामयाब रही, वहां 21वें दिन एनिमल ने सिर्फ 1 करोड़ 10 लाख रुपए की कमाई की और 21 दिनों में जो टोटल कमाई है फिल्म एनिमल की वो 534 करोड़ 48 लाख रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग 860 करोड़ रुपए कर रही है, जो कि काबिल तारीफ है और फिल्म Box Office पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हो चुकी है। लेकिन दोस्तों फिलहाल बात करेंगे डंकी की, जो कि राजकुमार ईरानी के डायरेक्शन में बनी थी और एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जिसको फिलहाल फैंस बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, दिल से पसंद कर रहे हैं और यही वजह है कि फिल्म Box Office पर आज अपने पहले ही दिन एक अच्छा कलेक्शन करती हुई हमें नजर आ रही है। आपको बताता चलूं मैं कि राजकुमार ईरानी के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी है, जिसको प्रोड्यूस किया है शाहरुख खान की पत्नी गौरी खान, ज्योति देशपांडे और राजकुमार ईरानी ने। फिल्म में हमें शाहरुख खान के साथ विकी कौशल, बमन ईरानी और तापसी पन्नू अहम किरदारों में नजर आ रहे हैं और फिल्म का जो बजट है वो लगभग 150 करोड़ रुपए के आसपास का है और फिल्म को पूरे इंडिया में लगभग 4500 स्क्रीनों पर रिलीज किया गया है। फिल्म ने अपने फर्स्ट डे के लिए लगभग 18 करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग की थी और फिल्म की जो मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी थी वो लगभग 32% से शुरुआत हुई थी। लेकिन दोस्तों आफ्टरनून की जो ऑक्यूपेंसी है वो 40% की, तो आप अंदाजा लगाइए आफ्टरनून में 40% की ऑक्यूपेंसी। इसके अलावा मतलब उतना बड़ा हॉलीडे भी नहीं है, तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे कोई हॉलीडे वॉलीडे नहीं है, तो मतलब पूरी तरह से वर्किंग डे है और फिल्म आज इतनी बड़ी ओपनिंग ले रही है तो वाकई एक शानदार है, क्योंकि मैं कहूँगा आफ्टरनून की 40% की ऑक्यूपेंसी है। अगर इवनिंग में अगर इवनिंग में 50 से 55% की ऑक्यूपेंसी रहती है तो मैं गारंटी लेता हूं कि जो नाइट की ऑक्यूपेंसी रहेगी वो कम से कम 80% की रहेगी। तो आज अपने फर्स्ट डे पर फिल्म डंकी कम से कम 35 करोड़ रुपए तो पक्का करने वाली है। आज अपने फर्स्ट डे पर इंडिया के अंदर 35 करोड़ रुपए की नेट ओपनिंग ये फिल्म करेगी और वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन होगा अपने पहले दिन का वो होगा लगभग 80 करोड़ रुपए के आसपास। और मैं कहता हूं कि 80 करोड़ रुपए फिल्म डंकी कर रही है अपने फर्स्ट डे पर, ये बहुत बड़ी बात है। कॉमेडी ड्रामा फिल्म में इतनी बड़ी ओपनिंग करती नहीं है अधिकतर, आपने देखा होगा, लेकिन ये शाहरुख खान के स्टारडम का ही कमाल है। उसके बाद कल फिल्म का कलेक्शन भले ही थोड़ा कम हो, लेकिन सैटरडे और संडे पूरा तूफान मचाने वाली है ये फिल्म। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर आपने फिल्म डंकी देख ली है और आपको कैसी लगी ये फिल्म, कमेंट में जरूर बताइएगा।